Good morning students, आज हम करेंगे lesson 17 simple present tense and present continuous tense सबसे पहले तो हम पढ़ेंगे simple present tense होते कौन से हैं क्या है simple present tense, सबसे पहले हम tense पढ़ेंगे, tense का मतलब क्या होता है, काल क्या है tense, tense are verb forms which indicate the time of action वो एक ऐसी verb है जो क्या indicate करती है time of action की क्या काम हो रहा है और किस समय हो रहा है, आगे है, अब यह कितने types के होते हैं, types of tenses यह कितने types के होते हैं, three types के, सबसे पहले कौन सा आता है, present tense, past tense and future tense और आज हम किस के बारे में करेंगे सबसे पहले present tense के बारे में कि present tense होता क्या है सबसे पहले simple present tense, simple present जो काम कब हो रहा हूँ, अब भी हम काम कर रहे हूँ, जो काम अब हो रहा हूँ, वो क्या निकी present का है, तो उसको क्या बोलते हैं, present tense, कुछ exercise देखो, write the correct form of verb in each blank, I dash my teeth daily, I dash my teeth daily, I clean, I clean, I clean, clean क्यों क्यों को क्यैं क्या है, I है, I के ब आपने हैं, plural, इसलिए इसके साथ, say, yes, नहीं लगेगा, आपको पहले करवार रहे हैं, present tense में क्या लगता है, S या Yes लगता है तो इसमें अगर singular verb होगी तो इसके साथ क्या लगेगा S या Yes लगेगा लेकिन प्रोल के साथ नहीं लगेगा आगे क्या है रंजना दैश और हेर एवरी डे रंजना अपने बाल रोज वाश करती है तो क्या हैगा Washies क्यों क्योंकि रंजना क्या है Singular है एक ही है ना तो इसमें के आगे इसके साथ Yes वाशेज You dash your dog for a walk You dash your dog for a dog Walk in the evening अपने तुम डोग को कहां लेकर जाते हो रशाम को वाख पर लेकर जाते हो तो क्या हैगा Take क्योंकि You और You भी किस में आता है Plural में Many students dash to school on foot कुछ बहुत सारे students अपने पैरों से स्कूल जाते है तो क्या है Many students है ना Students साथ ऐसा आगया तो इसके क्या लगा Come Day dash the boiling in the school orchester School orchester में क्या Violent play किया गया तो क्या आएगा इसके साथ play Play क्यों आएगा क्यों क्या पर क्या प्रूरल वर्व क्या लगा दे